Sample question paper three start कर रहे हैं। आज ए सेक्शन करेंगे। तो ए सेक्शन का पहली वाला जो क्वेश्चन है इसमें बोल रहा है the decimal expression of the number root two, root two का डेसिमल एक्सप्रेशन क्या होगा। तो यहाँ पर बोल रहा है, नंबर ऑप्शन ए में बोल रहा है the finite decimal one point four one four two one ख़त्म कर दिया। यहाँ पर बोल रहा है non terminating recurring, non terminating non recurring, तो ये वाला ऑप्शन ही होगा। तो ये जो फाइनाइट बोल रहा है, फाइनाइट मतलब ख़त्म हो जाएगा, तो रूट का रूट टू इरेशनल नंबर, तो ये तो कभी ख़त्म नहीं होगा, रिपीटिंग भी नहीं होगा, मतलब जो नंबर आएगा वो कहीं माने कोई नंबर के बाद सेम नंबर रिपीट जो होता है वो भी नहीं होगा। तो नॉन टर्मिनेटिंग माने ख़त्म नहीं होगा, रिकरिंग माने मतलब ये रिकरिंग भी नहीं होगा, मतलब ख़त्म नहीं होगा एवं आपका ख़त्म भी नहीं होगा। और यहाँ पर ख़त्म हो रहा है बोल रहा है, नॉन टर्मिनेटिंग मतलब हो गया ख़त्म नहीं होगा, रिकरिंग मतलब रिपीट होने लगेगा लेकिन रिपीट भी नहीं होगा, ये वाला रिपीट भी नहीं होगा। और यहाँ पर तो ख़त्म कर दिया वन पॉइंट फोर माने ये टर्मिनेटिंग कर दिया, टर्मिनेटिंग भी नहीं होगा। तो डी ऑप्शन होगा जो नॉन टर्मिनेटिंग, नॉन रिकरिंग या नॉन रिपीटिंग, ठीक है। चलो नेक्स्ट नंबर टू में बोल रहा है which of the following needs a proof. अच्छा, थ्योरम को प्रूफ करना पड़ता है, ऑक्साम डेफिनेशन और पोस्टुलेट, तो ये तीन तो ऑलरेडी प्रूफ माने इसके थ्रू ही हम लोग प्रूफ करते हैं, तो थ्योरम को इसके थ्रू ही प्रूफ करते हैं। ये सब ऑलरेडी दिया हुआ है, मतलब ये सब ऑलरेडी प्रूफ करके इसके थ्रू हम लोग ये, ये चीज़ प्रूफ करते हैं, कोई माने ये सब ऑलरेडी प्रूफ हो चुके हैं, ठीक है। अच्छा चलो next, the diagonal of A C and B D of parallelogram intersect each other O. अच्छा, एक तो पैरेललोग्राम ड्रॉ कर लेते हैं, ऐसे कोई पैरेललोग्राम है समझ लीजिए, A B C D, A C और बी डी दो डायगोनल है, तो बी डी और ए सी ये दोनों डायगोनल है, इंटरसेक्ट करा है ओ पर। D A C, D A C ये वाला, ये वाला बोल दिया थर्टी टू, O A O B, A O B ये वाला बोल दिया seventy, D B C, D B C, D B C ये वाला कितना होगा ये बोल पूछ रहा है। अच्छा, तो ये वाला सेवेंटी आपका थर्टी टू है, ये पैरेलल है, ये आपका ये दोनों पैरेलल लाइन है और ये ट्रांसवर्सल है, तो ये थर्टी टू हो जाएगा। अच्छा, यहाँ सेवेंटी है तो ये कितना हो जाएगा, ये स्ट्रेट लाइन है, ये नाइन्टी माने ये जो स्ट्रेट लाइन है इसके ऊपर नाइन्टी, वन एट्टी होता है, तो ये सेवेंटी बोल दिया, बाकी ये कितना हो जाएगा वन एट्टी से सेवेंटी माइनस करेंगे तो आ जाएगा कितना <clears throat> वन हंड्रेड टेन, तो वन हंड्रेड टेन ये वाला हो गया। तो ये सेवेंटी, थर्टी टू, तो ये ट्रायंगल में ये नाइन्टी टोटल वन एट्टी होता है, तो ये दोनों मिला के टू हो गया, इधर फोर हो गया, तो वन एट्टी से इसको निकाल देंगे तो आ जाएगा कितना एट, और इधर थ्री हो गया फाइव, तो थ्री, तो थर्टी एट हो जाएगा ये वाला, तो ये वाला हो जाएगा थर्टी एट, ऑप्शन सी, ठीक है। Angle D B C equal to thirty eight, ठीक है। अच्छा चलो next, in the given figure O is the centre of the circle and B O D, B O D ये वाला वन हंड्रेड फिफ्टी बोल दिया, then value of x, x का वैल्यू पूछा है। तो कोई भी साइक्लिक जो क्वाड्रिलेटरल होता है उसका ये एंगल का हाफ ये सरकमफ्रेंस एंगल होता है, तो ये एंगल पहले निकालना पड़ेगा, तो ऑब्ट्यूज एंगल हो गया, ये ऑब्ट्यूज एंगल कितना हो जाएगा, टोटल होता है थ्री सिक्सटी, थ्री सिक्सटी, वहाँ से वन हंड्रेड फिफ्टी निकाल देंगे तो आ जाएगा ये हो गया टू, तो ये वाला एंगल हो गया टू वन ज़ीरो, इसका हाफ ये होगा, तो इसका हाफ कितना हो जाएगा, इसको टू से डिवाइडेड कर देता है तो वन हंड्रेड फाइव, तो ये वाला एंगल हो जाएगा वन हंड्रेड, ये वाला एक्स वाला एंगल हो जाएगा वन हंड्रेड फाइव, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए, ठीक है। ऑलवेज सेंटर में जो एंगल होता है उसका ऑपो माने ये यहाँ पर जो एंगल होगा ये वाला उसका हाफ होगा, जैसे यहाँ पर वन हंड्रेड फिफ्टी है तो ये एंगल हो जाएगा इसका हाफ, ठीक है, मतलब ये हो जाएगा आपका सेवेंटी फाइव, अगर ये पूछता तो ये सेवेंटी फाइव हो जाता, तो ये पूछा ये वन हंड्रेड फाइव होगा, ठीक है, ए नंबर ऑप्शन हो जाएगा। अच्छा चलो नेक्स्ट नंबर फाइव में बोल रहा है the side of triangle thirty five fifty four sixty one respectively, the length of the longest altitude, जो <clears throat> यहाँ पर समझ लीजिए इस टाइप का है, आ, सबसे छोटा साइड ये कर लेते हैं, ये 61 एक तो है तो ये 61 और ये थोड़ा सा ऐसे कर लेते हैं। तो लॉन्गेस्ट जो अल्टीट्यूड होगा माने मतलब हाइट जो लॉन्गेस्ट होगा वो वाला छोटा साइड से, जो छोटा साइड होगा उसके ऊपर ये परपेंडिकुलर होगा, वही वाला सबसे छोटा लॉन्गेस्ट आपका अल्टीट्यूड होगा। मतलब हाई जो हाइट है वो पूछ रहा है कितना, माने तीन हाइट होगा, कोई ट्रायंगल का तीन हाइट होता है, यहाँ से एक तो हाइट होता है, यहाँ से एक तो हाइट होता है, यहाँ से एक तो हाइट होता है। जो वाला सबसे छोटा साइड है उसके ऊपर जो हाइट रहता है वो सबसे बड़ा हाइट होता है, ठीक है। तो यहाँ पर तीन जो साइड है तो 35 नीचे आएगा, बाकी दोनों ये 54 है, 61 है, तो ये हाइट हमको पूछा है, ठीक है। ये लॉन्गेस्ट हाइट होगा तो यही हाइट हमको निकालना है। तो पहले इसका सरकम माने आपका जो एरिया है वो वाला निकल लेता है एस के हिसाब से। तो 35 प्लस 54 तो इतना आ रहा है 1, तो हो गया 6 0, ये आ रहा है हচ্ছে आपका 5, तो 8 हो गया, 4 हो गया, 9, 9 और ये आ गया 150 आ गया, 150 बाई टू इक्वल टू 75, तो 75 हो गया। तो फाइनली इसका एरिया क्या हो जाएगा, area root over S, S minus A, S minus B, S minus C. तो एस हो गया 75, 75 से एक बार sixty, fifty four, seventy five minus fifty four, seventy five minus sixty one और seventy five minus thirty five, तो कितना आ रहा है देखिए, root over seventy five into ये वाला करने से आपका आ रहा है 1 और इधर हो गया 2, ये वाला हो गया 1 तो मतलब हो गया आपका ये 9 मतलब 4, और इधर आ गया 1, ये वाला आ रहा है फाइव जीरो और ये 4, थर्टी फोर, हाँ। तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, five into five into three, ये वाला को सेवन थ्री इंटू सेवन, ये वाला सेवन इंटू टू, और इसको क्या लिख सकते हैं, फोर या two into two into two into five, चार आठ पचास चालीस, ठीक है। तो ये दोनों 5 से एक 5 निकल गया, दो तीन से एक तीन निकल गया, दो सेवन से एक सेवन निकल गया, दो टू से एक टू निकल गया, बाकी क्या पड़ा रहा, आ, ये एक ठो, ये दो और दो ठू हुआ है, उससे भी एक निकल गया तो बाकी फाइव पड़ा रहा, तो फाइव इसके अंदर पड़ा रहा, रूट के अंदर फाइव है। तो ये कितना आ गया, फाइव पंद्रह, और इधर हो गया five seven two two, five five three seven two two, ठीक है। ये चार जैसे अट्ठाईस, ट्वेंटी एट, तो पंद्रह पाँच तो चार पंद्रह चौदह, और इधर ट्वेंटी एट, तो हो गया ज़ीरो, इधर हो गया टू, और इधर हो गया फोर, तो four two zero root five, ये वाला इसका एरिया हो जाएगा। तो ये एरिया होने से हम लोग का अगर दूसरा एक तो फॉर्मूला है जो height in half into base into height, वो यूज़ कर रहे हैं, half into base into height, ये हाइट एच पकड़ लिए तो ये वाला इक्वल टू हो जाएगा four two zero root five. तो यहाँ से कैलकुलेशन करते हैं, four two zero root five into two नीचे आ जाएगा थर्टी फाइव, तो फाइव से करते हैं फाइव, और फाइव से करने से आपका आ रहा है फाइव एट फाइव, सेवन से करते हैं, सेवन करने से सेवन वन टू, तो फाइनली आ गया twenty four root five. Height हो जाएगा, मैक्सिमम जो हाइट हो रहेगा वो वाला आएगा twenty four root five, C option हो जाएगा, ठीक है। अच्छा चलो next, the product equal to, तो ये इसका प्रोडक्ट क्या होगा, ये रूट टू है, फोर है, रूट थर्टी टू ट्वेल्व। अच्छा ये वाला मतलब वन बाई टू, ये वाला मतलब वन बाई फोर, ये वाला मतलब हो गया thirty two to the power twelve, two half हो गया, फोर हो गया। अच्छा पहले एक बार फिर से कर लेते हैं, टू, ये मतलब क्या हो गया, दो का कितना है, दो दुगने चार, चार दुगने आठ, आठ दुगने सोलह, सोलह दुगने बत्तीस, ये आ जाता है फाइव, ठीक है। तो फिर ये आ रहा है half plus one by four, और ये मल्टीप्लाई करने से फाइव बाई ट्वेल्व आ गया, तो आ जाएगा ट्वेल्व एलसीएम हो गया, छः दूने छः हो गया, चार तीन हो गया, ये फाइव हो गया, तो आपका आ रहा है सिक्स और नौ, नौ और चार चौदह बाई बारह, तो ये काटने से सेवन बाई टू सिक्स हो जाएगा, तो two to the seven by six हो गया।
अच्छा यहाँ पर तो कोई ऑप्शन दिया नहीं है, तो इसका तो यही होना चाहिए। ये आपका अगर और कुछ कम होगा तो ये अगर तीन करते हैं, ये वाला तीन, एक मिनट, ये वाला अगर तीन करते हैं, ये वाला अगर थ्री करते हैं, माने टू टू दी पावर आपका अगर वन बाई थ्री होता है, ये वाला अगर थ्री होगा तो मिल जाएगा। वन बाई फोर हो गया और इधर फाइव बाई ट्वेल्व आ गया, तो टू टू दी पावर बारह ऑप्शन होने से ये तीन चार फिर थ्री ये फाइव, तो हो गया टू टू दी पावर सात दो बारह, तो ये कट के दो, तो ये ऑप्शन हो जाएगा। तो ये थोड़ा सा ऑप्शन यहाँ पर मैंने आपका प्रिंटिंग मिस्टेक है, ये वाला थ्री होना चाहिए, तब आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी होने से ये थ्री होना चाहिए, दो होने से नहीं होगा, थ्री होना चाहिए। तो अगर दो ही होगा तो ये वाला ऑप्शन आएगा, ठीक है। अच्छा चलो next, degree of zero polynomial. तो जीरो पॉलिनोमियल जो है, जीरो जो है, इसका डिग्री कितना होगा? <clears throat> कांस्टेंट का तो डिग्री नहीं होता, इसके संग जो वेरिएबल होता है उसका डिग्री होता है। तो जीरो इंटू अगर x to the power something करे, जैसे समझ लीजिए वन करते हैं, zero into x to the power two करते हैं, या zero into x to the power zero करते हैं, zero into x to the power seven करते हैं, तो ये सब तो इन माने इनफाइनाइट नंबर हो सकता है। मतलब ये हम लोग बोल नहीं पाएँगे जे एक्स का पावर माने वेरिएबल का पावर कितना है जीरो पॉलिनोमियल में, ये माने इंटू करके जीरो ही होता है, ये भी इंटू करके जीरो होता है, ये भी जीरो होगा, तो ये जीरो पॉलिनोमियल हो गया। तो इसके संग जो वेरिएबल है उसका पावर क्या है वो हम लोग बोल नहीं पाएँगे। तो बोल रहा है जीरो होगा, वन होगा, एनी नेचुरल नंबर होगा। नेचुरल नंबर नंबर ऐसे नहीं, अगर फ्रैक्शन भी हो सकता है, मतलब zero to the power x to the power seven by two हो सकता है, तो ऐसा नहीं है नेचुरल नंबर ही होगा। और जीरो तो नेचुरल नंबर के अंदर नहीं पड़ता, तो नॉट डिफाइन, तो नॉट डिफाइन ही ठीक रहेगा, जो ये हम लोग बोल नहीं पाएँगे, माने degree of zero, degree of zero polynomial जो है उसका डिग्री हम बोल नहीं पाएँगे, ठीक है। तो नॉन नन नॉट डिफाइंड, ठीक है। अच्छा चलो सेवन के बाद एट करते हैं, बोले कॉम्प्लीमेंट्री एंगल ऑफ सिक्सटी फाइव, तो सिक्सटी फाइव का कॉम्प्लीमेंट्री एंगल टोटल मिला के नाइन्टी होता है, तो नाइन्टी से सिक्सटी फाइव निकाल देते हैं, तो फाइव आ जाएगा, इधर हो जाएगा टू, तो ये आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, तो बी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। एट का बी हो गया।
अच्छा, यहाँ पर जो नाइन में बोला है triangle A B C and P Q R, दोनों ट्रायंगल है, एक बार ड्रॉ कर लेते हैं ट्रायंगल, एक तो ये है, एक तो ये है, A B C R P Q R, ये दोनों ट्रायंगल है। तो यहाँ पर बोल रहा है A B equal to A C, A B R E A C, angle C equal to P, angle C equal to P, ये वाला वन अगर होता है पी, ये वाला वन हो गया। अच्छा, B equal to Q, B ये वाला बी आर क्यू, ये वाला क्यू, ये भी दो। द टू ट्रायंगल आर, दोनों ट्रायंगल क्या होगा बोला है, isosceles but not congruent, isosceles and congruent, congruent but not isosceles, और नाइदर कॉन्ग्रेंट नॉट आइसोसेलेस। अच्छा, यहाँ पर दोनों एंगल जो है, ये वाला एंगल और ये वाला, और ये दोनों साइड इक्वल बोल दिया, तो यहाँ पर भी दो एंगल बोला है, तो उसके चलते ये वाला ऑप्शन में अगर ये दोनों एंगल इक्वल बोल दिया, ये वन वन टू टू। अच्छा, यहाँ पर देखिए ये दोनों साइड इक्वल है ये बोल दिया, और तो ये दोनों साइड इक्वल होने से ये एंगल और ये एंगल सेम होगा, क्योंकि ये, अ, आपका दोनों का अपोजिट एंगल है, तो वन एंड टू इक्वल है एंगल, ठीक है। तो यहाँ पर भी वन टू इक्वल होगा, दोनों इक्वल होगा, तो दोनों इक्वल होने से ये साइड और ये साइड इक्वल होगा, तो ये भी आइसोसेलेस है, ये भी आइसोसेलेस है, आइसोसेलेस है, ठीक है। तो अभी माने दोनों में, दोनों ही आइसोसेलेस, ये तो प्रूव हो गया, बाकी कॉन्ग्रेंट है क्या यह प्रूव करना है। तो साइड साइड है, दो साइड से तो हम लोग बोल नहीं पाएँगे ये कॉन्ग्रेंट है क्या, लेकिन अगर कुछ इस-, इसके संग कुछ और कुछ आता है, ठीक है, जैसे एंगल फेंगल आ जाएगा, तभी हम लोग साइड साइड इक्वल होने से नहीं होगा कॉन्ग्रेंट। तो एंगल भी इक्वल होना चाहिए, या साइड, तीनों साइड अगर इक्वल होता तब भी हम लोग कॉन्ग्रेंट बोल सकते हैं, लेकिन यहाँ पर कॉन्ग्रेंट नहीं है, ओनली आइसो, ए, आपका आइसोसेलेस मतलब दो साइड इक्वल है ये बोल सकते हैं, लेकिन कॉन्ग्रेंट जो है ये बोल नहीं पाएँगे। और एक ठो इसके संग कुछ चाहिए था, ठीक है, इधर एस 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 बोलना चाहिए था या एस एस ए बोलना चाहिए था, इस टाइप का कुछ बोलना चाहिए था, तभी हम लोग कॉन्ग्रेंट बोल पाएँगे। तो ये एक्चुअली आपका ये, ये ऑप्शन हो जाएगा आइसोसेलेस बट नॉट कॉन्ग्रेंट। तो कॉन्ग्रेंट बट नॉट आइसोसेलेस ये तो नहीं होगा, नाइदर ना ये होगा आइसोसेलेस कॉन्ग्रेंट, ये वाला ऑप्शन नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर दो ही इन्फॉर्मेशन दिया है, तीन इन्फॉर्मेशन देने से हम लोग बोल सकते हैं ये कॉन्ग्रेंट है, ठीक है। अच्छा चलो नेक्स्ट, नंबर टेन में बोला है वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फीयर इज इतना, वॉल्यूम बोल दिया हेमिस्फीयर का, total surface area of hemisphere पूछा है। तो वॉल्यूम हेमिस्फीयर का जो आधा सर्कल माने आपका गोलाकार होता है उसका वॉल्यूम क्या हो जाएगा, पूरा का होता है four by three pi r cube, तो यहाँ two pi, two by three pi r cube आ जाएगा। ये इसका एरिया हो गया आधा सर्कल का या आधा हेमिस्फीयर का, ठीक है, माने हेमिस्फीयर ही होता है आधा वाला, तो आधा गोला का टोटल का, ठीक है, स्फीयर का आधा। अच्छा, टोटल सरफेस एरिया कितना होगा, तो ये वाला बोल दिया वन नाइन फोर जीरो फोर, और हम लोगों को इसका सरफेस एरिया पूछा है, total surface area. Total surface area कितना है, पहले तो पूरा सरफेस माने आधा सरफेस एरिया कितना होता है, पूरा का टू पाई आर स्क्वायर, ठीक है, ये पूरा गोला का फोर आई आर स्क्वायर होता है, four, four pi r square होता है, तो आधा का ये आपका टू पाई आर स्क्वायर हो गया। और नीचे वाला जो सर्कल है उसका भी ऐड करना है क्योंकि टोटल बोल दिया टोटल, ठीक है, तो ये आ जाएगा प्लस पाई आर स्क्वायर, तो फाइनली ये थ्री पाई आर स्क्वायर होता है। तो इसका क्या होगा वो पूछा है। तो यहाँ से पाई आर स्क्वायर का थोड़ा सा वैल्यू निकाल लेता है, इधर चला जाएगा तो क्या आ जाएगा, इधर से देख लेते हैं, ये two pi r cube is equal to हो गया nine four one nine four zero four into three by two, दो से काटते हैं तो कितना हो जाएगा अठारह सात जीरो टू, तो ये आ रहा है, ठीक है। तो हमको चाहिए ये वाला, तो इसको थ्री इंटू थ्री पाई या तो थ्री, तो हाँ थ्री पाई आर स्क्वायर यहाँ पर और थोड़ा सा ठीक है कर लो, तो ये वाला ट्वेंटी टू बाई सेवन बैठा देता है, यहाँ पर बोला नहीं कुछ, तो ये आ गया ninety seven zero two into three, इधर ट्वेंटी टू बाई सेवन, इधर सेवन आ गया, तो यहाँ ग्यारह से कटता है दो हो गया, ग्यारह से कटने से ये आ जाएगा आपका एट सेवन जीरो, एट होने से एट्टी एट यहाँ पर कर लेते हैं, ग्यारह से काटने से एट्टी एट आ रहा है, फिर इधर आ रहा है नाइन ज़ीरो, तो फिर एट हो जाएगा एट्टी एट, फिर टू टू, तो फिर टू हो जाएगा, तो ये आ गया एट एट टू, फिर दो से काटते हैं तो फोर हो गया और फोर हो गया वन, तो इसको आर क्यूब इक्वल टू ये वाला आ गया, ये वाला ट्वेंटी एट है, ट्वेंटी वन है, इसको भी दो ट्वेंटी वन कर सकते हैं। दो ट्वेंटी वन करने से फोर फोर वन आ जाएगा, तो आर इक्वल टू आ जाएगा ट्वेंटी वन। तो यहाँ से इसका वैल्यू निकाल लेते हैं एरिया का, three into twenty two by seven into R का आ गया ट्वेंटी वन, तो twenty one into twenty one, सात से कटने से थ्री हो गया, तो फाइनली कितना आ रहा है ये सिक्सटी सिक्स हो गया, और इधर थ्री और इधर सिक्स, तो छः तीन छः अठारह आठ, अच्छा छः छत्तीस सैंतीस, सैंतीस एट, तो आ गया एट सेवन सेवन फाइव, इधर दस ग्यारह four, four one five eight, four one five eight, four one five eight, C option हो जाएगा, दस का सी, ठीक है। अच्छा चलो नेक्स्ट, यहाँ पर बोला है in a histogram which of the following is proportional to frequency of corresponding class. अच्छा जो हिस्टोग्राम है उसका जो माने उसका प्रोपोर्शनली फ्रीक्वेंसी का प्रोपोर्शनली कॉरेस्पॉन्डिंग क्लास, क्लास का क्या आता है, तो area of rectangle, length of rectangle, यहाँ पर बोल रहा है पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल और विड्थ ऑफ द रेक्टेंगल। अच्छा एरिया से ही रिलेटेड होता है, माने जो हम लोगों का ये हिस्टोग्राम होता है इस टाइप का, <clears throat> इस टाइप का जो हिस्टोग्राम होता है, तो उसमें जो ये एरिया होता है वो आपका फ्रीक्वेंसी के संग प्रोपोर्शनल होता है। फ्रीक्वेंसी जो है यहाँ पर फ्रीक्वेंसी रहता है और यहाँ पर जो क्लास रहता है वो वाला दे देता है, तो ये एरिया के संग माने ये टोटल एरिया के संग फ्रीक्वेंसी जो है वो प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है। अच्छा ये नंबर ऑप्शन हो जाएगा एरिया ऑफ रेक्टेंगल। मतलब यहाँ पर कोई प्रॉब्लम होगा तो देखिए एक बार, माने ये हाइट जो है वो हाइट कभी-कभी क्लास जो होता है क्लास कभी-कभी डिफरेंस हो जाता है, तब हम लोग एरिया का एरिया ही निकाल लेते हैं, माने एरिया का जो प्रोपोर्शन है उसके हिसाब से, क्योंकि ये क्लास अगर बढ़ जाएगा, ये क्लास अगर बढ़ जाएगा, सेम क्लास नहीं रहेगा, तब ये नीचे चला आता है। मतलब एरिया का रिलेटेड ही हम लोग करते हैं, हाइट के रिलेटेड नहीं करते। कन्फ्यूजन अगर होता है लेंथ ऑफ रेक्टेंगल, ये लेंथ ही जनरली होता है, लेकिन जब क्लास साइज इधर उधर हो जाएगा तब लेंथ का हम लोग सेम लेंथ नहीं कर पाएंगे, तब एरिया से हम लोग निकालते हैं उसको, ठीक है। तो ये एरिया का रिलेटेड हो जाएगा, माने एरिया इक्वल माने प्रोपोर्शनल होता है, नॉट हाइट प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है। क्योंकि क्लास साइज इधर उधर हो सकता है कभी, अगर क्लास साइज इधर उधर नहीं होगा, क्लास साइज अगर सेम होगा तब तो हाइट ऑफ द माने लेंथ ऑफ द रेक्टेंगल होगा, लेकिन हाइट इधर उधर आपका ये जो क्लास साइज का है ये कभी कभी इधर हो जाता है, माने मतलब ये जो हम लोग लिखते हैं ना ट्वेंटी से फोर्टी, फिर फोर्टी से सिक्सटी, ये कभी कभी इधर उधर हो जाता है, मतलब सिक्सटी से फिर आ जाएगा समझ लीजिए हंड्रेड। तो यहाँ पर क्लास साइज ट्वेंटी करके है, ट्वेंटी करके ये हो गया फोर्टी। तो इसके चलते हम लोग एरिया का रिलेशन ही कराएंगे, लेंथ का कभी रिलेशन नहीं कराएंगे, ठीक है। अच्छा चलो नेक्स्ट, बोले in this picture of gas balloon filled with helium gas, ठीक है, this balloon has eighteen face that are square in shape and eight equilateral uh, face that are uh, triangular. Which of the following is net of balloon? अच्छा ये बैलून को अगर खोलेंगे तब ये कौन सी शेप आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर बोल दिया एटीन फेस रहेगा स्क्वायर का और एट फेस रहेगा ट्रायंगल का। तो एट फेस और देख लेते हैं, तो वन टू थ्री फोर ये एट हो गया, एक दो तीन चार छः सात आठ, ये, ये इधर तो ये वाला नहीं होगा, ये वाला दो तो चार, नहीं, ये वाला नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर दस है और यहाँ पर ये होने से यहाँ पर एटीन, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, तो ये वाला, तो ये वाला ऑप्शन ही हो जाएगा। देखिए तो एट बोल दिया, इसका आपका ट्रायंगल होगा, तो एट ट्रायंगल होने से ये वाला सिक्स ट्रायंगल आ रहा है और इधर भी दस ट्रायंगल आ रहा है, ये दोनों तो नहीं होगा। और ये जो है, ये अगर ये फेस और यहाँ ये फेस अगर दोनों सेम है तभी ये मिल पाएगा, इस टाइप का शेप होगा। लेकिन तो ये इधर ये होने से ये इस टाइप का शेप नहीं होगा। लेकिन यहाँ पर भी एट ट्रायंगल है, लेकिन एट ट्रायंगल होने से भी ये और ये फेस कभी मिल नहीं पाएगा। जब ये प्लेन रहेगा तभी ये मिल पाएगा। तो ये, ये ऑप्शन हो जाएगा, ये ऑप्शन माने मतलब ये इसको खोलने से इस टाइप का एक तो शेप आएगा, ये ऑप्शन वाला, ठीक है। अच्छा चलो नेक्स्ट, थर्टीन में बोला है in the given figure O is the centre of the circle, O centre बोल दिया, A O B, A O B ये वाला फिफ्टी बोल दिया, B D C, B D C ये वाला वन ट्वेंटी बोल दिया, then O A, A O B C, O B C ये वाला पूछा है, ओ बी सी यहाँ ये वाला एंगल पूछा है, तो ये वाला आपका फिफ्टी है, तो एक ही आर्क के ऊपर सेम, अ, अगर एंगल सेंटर में रहेगा तो ये वाला कितना हो जाएगा, हाफ हो जाएगा, ये सरकमफ्रेंस में है, ये सेंटर में है, ये ट्वेंटी फाइव हो जाएगा।
ये वाला 25 हो जाएगा, ठीक है। तो ये 25 और ये 120, तो ये ट्रायंगल 180 होता है, तो दोनों को 180 से निकाल देंगे, माइनस कर देंगे, तो ये 25 हो गया, इधर हो गया 5, इधर 4, तो ये माइनस करने से आ रहा है कितना 5, इधर हो गया 5 3, तो 35 हो जाएगा, सी ऑप्शन हो जाएगा। ये जो 13 का है ये सी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। अच्छा चलो next, if bisector of angle A and B of a quadrilateral A B C D intersect each other at P. अच्छा कोई भी एक ठो एक बार क्वाड्रिलेटरल ड्रॉ कर लेते हैं, इस टाइप का कोई क्वाड्रिलेटरल है तो ए बी सी डी ये बोल दिया, यहाँ पर बोले ए और बी का बाइसेक्टर पी में टच कर रहा है, तो ए और बी का बाइसेक्टर मतलब ये वाला ए और बी का जो बाइसेक्टर है ऐसे है, समझ लीजिए ये वाला पी में ज्वाइन कर रहा है, पी ये बाइसेक्टर ये होगा और इधर बाइसेक्टर जो है ये इस टाइप का होगा, तो पी में पुट कर रहा है, ज्वाइन कर रहा है। B C Q, B C का जो बाइसेक्टर है वो क्यू में ज्वाइन कर रहा है, अच्छा क्यू में कर रहा है। अच्छा सी डी जो है सी डी का आर में कर रहा है, तो ये बाइसेक्टर जो है यहाँ पर अगर करते हैं सी ये तो हो जाएगा, तो क्यू, अच्छा ये क्यू में ज्वाइन कर रहा है। सी डी जो है सी डी का आर में ज्वाइन कर रहा है, आर में, और डी ए का, डी ए का जो बाइसेक्टर है ये वाला। अच्छा बेसिकली तो ये ड्रॉ थोड़ा सा दूसरा टाइप का होगा, ये समझ लीजिए इस टाइप का कोई है, ये ट्रायंगल आपका क्वाड्रिलेटरल हो गया, इस टाइप का है, तो ये ऐसे आएगा ए बी सी डी, तो ए बी का दोनों बाइसेक्टर जो है वो पी में ज्वाइन कर रहा है, यहाँ पर पी है, ठीक है। बी सी, बी सी जो वो वाला बी सी जो है क्यू में ज्वाइन कर रहा है, ठीक है। और सी डी जो है ये सी और डी जो है वो वाला आर में ज्वाइन कर रहा है, यहाँ पर आर ज्वाइन कर रहा है। और डी ए, डी ए जो है ये वाला सी डी हो गया, सी डी और डी सी और डी, सी और डी, सी डी, ये दोनों आर में ज्वाइन कर रहे हैं और डी ए, डी ए जो है ये वाला एस में ज्वाइन कर रहा है, यहाँ पर ज्वाइन कर रहा है, और ये पी वाला साइड में होगा, ये वाला यहाँ पर होगा। ए बी जो है वो पी में ज्वाइन कर रहा है, यहाँ पर ज्वाइन कर रहा है, और ये दोनों यहाँ पर ऐसे आ रहा है, ठीक है। तो फिर then P Q R, P Q R S, ये वाला जो ट्रायंगल है इसके बोल रहे हैं, रेक्टेंगल होगा, रोम्बस होगा, पैरेललोग्राम होगा, quadrilateral whose opposite angle are supplementary होगा। अच्छा, तो रोम्बस तो ये हो नहीं पाएगा क्योंकि ये अगर पैरेललोग्राम होता तब ये कुछ जस्ट एक तो, एक तो क्वाड्रिलेटरल बोल दिया था, क्वाड्रिलेटरल होने से कोई इसका जो साइड है या एंगल है कोई रिलेशन नहीं है, ठीक है। तो उसके चलते क्या हो रहा है, इसका ये जो एंगल है ए का, ये दोनों हाफ हुआ है, मतलब ये वाला वन, ये वाला वन अगर पकड़ते हैं माने हाफ हो गया, ये वाला दो, दो पकड़ लेते हैं, ये वाला थ्री, थ्री पकड़ लेते हैं, ये फोर, फोर पकड़ लेते हैं, माने सब हाफ हाफ हुआ है। तो ये टोटल क्वाड्रिलेटरल का one plus one plus two plus two plus three plus three plus four plus four, ये वाला होता है थ्री सिक्सटी। ये दो दो करके है सब, तो वन दो वन है तो दो कॉमन ले लिया, दो तीन चार, तो थ्री सिक्सटी हो गया। तो फाइनली जो है वो one plus two plus three plus four equal to हो गया वन एट्टी। ये दो से डिवाइडेड करेंगे ये वन एट्टी आ जाएगा, ठीक है। तो ये जो वन टू थ्री फोर है, तो ये वाला अगर पकड़ते हैं वन टू थ्री फोर, मतलब ये जो ट्रायंगल है ये ट्रायंगल का ये पोर्शन बोल दिया वन एट्टी। तो ये अगर ये एंगल लेंगे और ये एंगल लेंगे इसके संग माने प्लस करेंगे तो ये एंगल और ये एंगल इक्वल है, तो इसका मतलब क्या हो गया, जो ये अगर मिलाएँगे इसको ये 180 हो जाएगा, ये भी 180 हो जाएगा। तो ये एंगल और ये एंगल इक्वल है, तो ये दोनों माने ये टोटल वन माने ये जो टोटल 180 है, लेकिन ये एंगल ऐड करेंगे, पी एंगल ऐड करेंगे, इसके संग पी और उधर क्यू ऐड करेंगे, क्यू नहीं पी आर आर ऐड करेंगे, तो ये कितना हो जाएगा 180 मतलब 360 हो जाएगा। ये दोनों एंगल मिला के तो ये ट्रायंगल पूरा ट्रायंगल हो रहा है, ये भी पूरा ट्रायंगल हो रहा है, तो वन, अ, थ्री सिक्सटी हो जाएगा। फिर ये जो एंगल ऐड किया है ये वाला बेसिकली क्या है, ये तो 180 है, ठीक है, तो 360 और इधर P plus R, तो P plus R equal to क्या हो जाएगा 360 माइनस 180, तो हो जाएगा 180।
P plus R जो है वो 180 हो जाएगा, मतलब ये एंगल और ये एंगल 180 है, तो इसका वर्टिकली ऑपोजिट ये एंगल है और इसका भी वर्टिकली ऑपोजिट एंगल है, तो ये एंगल और ये एंगल 180 होगा, ठीक है। और ये एंगल, ये सिमिलरली ये एंगल, ये एंगल भी 180 होगा, मतलब ये ऑप्शन जो है क्वाड्रिलेटरल का हुज ऑपोजिट एंगल are supplementary दोनों मिला के 180 होगा, ये डी ऑप्शन हो जाएगा। ये जो अपोजिट एंगल है, ये ट्रायंगल, ये क्वाड्रिलेटरल का अपोजिट जो एंगल है वो दोनों मिला के 180 होगा, मतलब सप्लीमेंट्री होगा, ठीक है, तो डी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। अच्छा चलो नेक्स्ट 15 में बोल रहे the given figure A O B, A O B ये वाला is a straight line, A O C, A O C ये वाला बोल दिया, ये वाला 50 बोल दिया, ये वाला बोल दिया, then A O C, A O C ये वाला एंगल कितना होगा वो पूछा है, ये वाला एंगल। चलो पहले ये दोनों स्ट्रेट लाइन के है, मतलब तीन मिला के 180 होगा, ये वाला 180 आ जाएगा, तो ये एक्स है, ये एक्स है, मैंने फोर एक्स हो गया, और ये, ये, ये मिला के कितना हो रहा है, ये 10, तो 60 हो जाएगा। Four x equal to one eighty minus sixty equal to आ गया 120, तो एक्स इक्वल टू आ जाएगा one two zero by four equal to तीन जीरो, तो एक्स इक्वल टू आ जाएगा थ्री जीरो। तो ये आपका एक्स का वैल्यू आया। ये एंगल क्या हो जाएगा, थ्री एक्स माइनस टेन, तो थ्री इंटू ट्वेंटी, एक्स का वैल्यू थर्टी आया था, माइनस टेन मतलब ninety minus ten equal to eighty, तो इसका वैल्यू आ जाएगा एट्टी, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, पंद्रह का सी, ठीक है। अच्छा चलो नेक्स्ट, इसमें बोल रहा है if it is known that x plus y equal to ten, x plus y plus z equal to ten plus z, the Euclid's axiom the, uh, illustration this statement is. अच्छा यहाँ पर अगर ये आपका सेकंड ऑप्शन होता है, माने सेकंड, अ, एग्जाम है, मतलब कोई भी, अ, जो ये x प्लस वाई मतलब कोई भी इक्वेशन माने जो है x plus y equal to ten है, उसके संग जो भी एक तो ऐड करेंगे बोथ साइड में तो वो भी इक्वल होगा। मतलब यहाँ पर z ऐड किया है, इधर भी z ऐड किया है, दोनों में अगर सेम चीज़ ऐड करते हैं तो वो भी सेम रहेगा। तो ये वाला सेकंड एग्जाम है, ठीक है, तो ये वाला बी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। अच्छा चलो next, the point lie on, अच्छा ये जो पॉइंट लाई, लाई कर रहा है वो कहाँ पर कर रहा है, तो ये पॉइंट एक बार देख लीजिए यहाँ पर कहाँ लाई कर रहा है, जीरो कॉमा माइनस सेवन, तो जीरो इधर उधर गया नहीं, माइनस सेवन मतलब यहाँ पर आया कहीं, जीरो माइनस सेवन।
Minus seven, minus seven. तो ये एक्स एक्सिस होता है, ये वाई एक्सिस होता है, ये वाई एक्सिस होता है। तो वाई एक्सिस के नेगेटिव, अ, पार्ट में ये वाला है, तो वाई एक्सिस का नेगेटिव पार्ट में, तो on X axis in the second quadrant, in the fourth quadrant, in the Y axis. तो ये सी ऑप्शन ही होगा, लेकिन सी ऑप्शन का भी ये होना चाहिए था, माने ये यहाँ पर तो इसके ऑप्शन के हिसाब से सी है, लेकिन ये और परफेक्टली बोलने के लिए सी का नेगेटिव पोर्शन में है। तो सी, अ, माने, अ, अ, वाई एक्सिस के नेगेटिव, माने वाई एक्सिस का नेगेटिव पोर्शन में ये वाला है, ठीक है। अच्छा चलो, ये वाला तो सी ऑप्शन यहाँ पर तो ठीक है सी ऑप्शन के लिए, ठीक है। अच्छा चलो अठारह में क्या बोल रहा है, इफ ये इज ए फैक्टर ऑफ ये फाइंड द वैल्यू ऑफ, तो ये फैक्टर बोल दिया, मतलब ये जीरो होने से ये वाला माइनस टू इसका जीरो आ गया, ये जो पॉलिनोमियल है इसका जीरो आ गया ये वाला। तो जी एक्स इक्वल टू बोल दिया three x square plus x minus k, तो जी माइनस टू बैठाने से इसका वैल्यू निकल आएगा, तो three into minus two plus minus two minus k is equal to zero, zero बैठाने से जीरो होता है इसका वैल्यू, तो ये माइनस सिक्स आ जाएगा, इधर माइनस टू आ जाएगा, इधर माइनस के जीरो, तो इधर हो जाएगा minus eight minus k is equal to zero, तो के इक्वल टू माइनस एट आ जाएगा, के का वैल्यू माइनस एट आ रहा है। ऑप्शन तो माइनस एट नहीं है तो प्लस ही है सब, तो यहाँ से क्या हो गया, ये माइनस बैठाया था माइनस, अच्छा माइनस का स्क्वायर है, सॉरी सॉरी सॉरी, माइनस का स्क्वायर होने से ये फोर हो जाएगा, तो ये बारह हो जाएगा, ये वाला बारह आ जाएगा, बारह माइनस, तो ये वाला ऑप्शन हो जाएगा, ये माइनस करने से दस minus k is equal to zero, तो के का वैल्यू आ जाएगा टेन, के का वैल्यू टेन आ जाएगा, तो सी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। अच्छा चलो नेक्स्ट करते हैं। तो ये वन नंबर में बोल रहा है, मैंने नाइनटीन में फर्स्ट जो एसर्शन है इसमें बोल रहा है a polynomial may have more than one zero, एक का ऊपर का जीरो हो सकता है, मतलब पॉलिनोमियल का दो तीन चार ऐसे जीरो हो सकता है, ये तो ठीक ही बोला है, ट्रू है, ठीक है। Every real, uh, number is zero of polynomial, zero polynomial, अच्छा जीरो पॉलिनोमियल जो है ये जीरो वाला पॉलिनोमियल है, इसके जीरो बोला है, अ, number, uh, every real, every real number is zero of the, हाँ तो इसका, इसके जो जीरो होता है, माने ये जीरो जो पॉलिनोमियल है इसमें समझ लीजिए कोई भी एक ठो कांस्टेंट है वो जीरो आया, बाकी एक्स माइनस फाइव हो सकता है, एक्स माइनस सेवन हो सकता है, एक्स माइनस टू पॉइंट फाइव हो सकता है। इस टाइप का सब मल्टीपल होके जीरो से मल्टीपल होके जीरो पॉलीनोमियल हो गया। लेकिन इसका जो जीरोस है ये तो फाइव हो सकता है, ये सेवन भी हो सकता है, टू पॉइंट फाइव भी हो सकता है। तो एनी रियल नंबर इसका जीरो हो सकता है, वही बोला है every real number is zeros of the zeros polynomial. तो ये भी ट्रू हो गया, ठीक है। लेकिन कोई कोई रीजन नहीं है, मतलब मतलब ये जो आ, इसके ये दोनों का रिलेशन कुछ नहीं है, माने दोनों ही ट्रू है, लेकिन आ, इसमें असर्शन का रीजन ये वाला नहीं है, ठीक है। तो बोला है both assertion is in R is correct, ना ये नहीं होगा तो बी ऑप्शन हो जाएगा, दोनों ट्रू है but not correct explanation of A, ठीक है। तो ये नंबर बी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। अच्छा चलो नेक्स्ट बोला है an angle is 14 more than its complementary angle. तो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल जो है उसका कॉम्प्लीमेंट्री समझ लीजिए एक्स है तो उसका ये फोर फोर्टीन ज़्यादा है, तो दूसरा एंगल हो जाएगा एक्स प्लस फोर्टीन। तो ये दोनों बोल दिया, देन एंगल इज फिफ्टी, माने तो ये वाला एंगल बोला है फिफ्टी टू, तो देख लेते हैं ये दोनों मिला के वन एट्टी है, कॉम्प्लीमेंट्री सॉरी नाइन्टी है, तो two x equal to ninety minus fourteen, तो आ जाएगा कितना, ये आ गया सिक्स और इधर आ गया टू होने से सेवन, तो एक्स का वैल्यू आ जाएगा, नीचे दो ले आया तो थ्री हो गया, या एट हो गया, थर्टी एट, तो थर्टी एट प्लस चौदह, थर्टी एट प्लस चौदह कितना आ रहा है, इधर दो हो गया, ये फिफ्टी, हाँ ये वाला ट्रू है तो ये एंगल फिफ्टी टू ही आ रहा है। अच्छा दूसरा जो बोला है two angle are said to be supplementary if they are sum one eighty, ये भी ट्रू है, दोनों एंगल का एक्स प्लस वाई जब मिला के वन एट्टी होता है तब एक को दूसरे का सप्लीमेंट्री एंगल बोलते हैं। लेकिन ये जो कॉम्प्लीमेंट्री या सप्लीमेंट्री दोनों ही ट्रू है, बट किसी, कोई किसी का एक्सप्लेनेशन नहीं है, तो इसके चलते ये वाला बी ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि ये दोनों ही ट्रू है लेकिन ये एक्सप्लेनेशन इसका नहीं है, ठीक है। ओके चलो ये सेक्शन ख़त्म हो गया, दूसरा सेक्शन जितना जल्दी हो सके करेंगे। Okay thank you.